Welcome viewers, my name is Ahsan Mazhar and you are watching my YouTube channel Electronics and Instrumentation. Viewers, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे what is multimeter, how to read multimeter, how to use multimeter theoretically and practically. सबसे पहले हम देखते हैं what is multimeter. Multimeter is a device or an instrument which is used to measure current, voltage and usually resistance, typically over several ranges of value. Viewers, multimeter हमारे पास एक डिवाइस या फिर ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम करंट, वोल्टेज या फिर रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये डायग्राम के अंदर आप multimeter को देख सकते हैं। अब हम देखते हैं how to read multimeter. Viewers, आप multimeter को देख सकते हैं जिसमें ये हमारे पास सिलेक्टर है। इसी तरह ये हमारे पास voltage AC, voltage DC, milli volt and temperature, resistance, continuity, milli ampere AC and DC and micro ampere AC and DC. इसी तरह ये हमारे पास multimeter की केबल को कनेक्ट करने के लिए पॉइंट है जहाँ पे हम वोल्टेज, रेजिस्टेंस, टेम्परेचर और कंटिन्यूटी को मेजर करते हैं, जहाँ पे हमारे पास पॉजिटिव वायर आके कनेक्ट होती है। इसी तरह ये हमारे पास कॉमन के लिए, इसी तरह मिली एम्पेयर और माइक्रो एम्पेयर के लिए पॉजिटिव वायर और एम्पेयर के लिए पॉजिटिव वायर। तो व्यूअर, जब भी हमने multimeter से एसी वोल्टेज को मेजर करना होगा, हम सिलेक्टर को वोल्टेज एसी पे सिलेक्ट करेंगे और पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर और नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर कनेक्ट करेंगे। इसी तरह जब हमने एसी के फ्रिक्वेंसी को मेजर करना होगा, हम पॉजिटिव और नेगेटिव वायर को सेम जगह के ऊपर कनेक्ट करेंगे और ये हमारे पास हर्ट्ज़ का बटन है, हम इसको प्रेस करेंगे जिसकी मदद से हम फ्रिक्वेंसी को मेजर कर सकते हैं। इसी तरह वोल्टेज डीसी को मेजर करने के लिए हम सिलेक्टर को इस जगह के ऊपर सिलेक्ट करेंगे और पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर और नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर। इसी तरह मिली वोल्ट डीसी को मेजर करने के लिए हम सिलेक्टर को इस जगह के ऊपर सिलेक्ट करेंगे और पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर और नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर लगाएंगे। इसी तरह जब हमने डायरेक्ट टेम्परेचर को मेजर करना होगा, हम सिलेक्टर को इस जगह के ऊपर सिलेक्ट करेंगे, पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर, नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर, और ये हमारे पास येलो कलर का बटन है जिसको हम सिलेक्ट करेंगे और डायरेक्ट हम टेम्परेचर भी मेजर कर सकते हैं। इसी तरह इस जगह के ऊपर हम रेजिस्टेंस को मेजर करेंगे, इस जगह के ऊपर हम कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। तो व्यूअर जी, आप देख सकते हैं हमारे पास milli ampere and ampere AC और डीसी को हम इस जगह से मेजर करेंगे। तो मिली एम्पेयर एसी और डीसी को हम मेजर करने के लिए पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर कनेक्ट करेंगे और कॉमन वायर को इस जगह के ऊपर कनेक्ट करेंगे। इसी तरह जब हमने एम्पेयर को मेजर करना होगा तो हम पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर और नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर लगाएंगे। इसी तरह व्यूअर जी, हमारे पास micro ampere AC and DC का सिंबल है। तो माइक्रो एम्पेयर एसी और डीसी मेजर करने के लिए हम पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर और नेगेटिव वायर को इस जगह के ऊपर लगाएंगे। व्यूअर्स, अब हम प्रैक्टिकली देखते हैं।
तो व्यूअर ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पास multimeter पड़ा हुआ है। तो multimeter को यूज़ करने से पहले हमें multimeter को रीड करना आना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पास वोल्ट एसी का सिंबल बना हुआ है। इसी तरह ये हमारे पास वोल्ट डीसी का सिंबल बना हुआ है। इसी तरह ये हमारे पास मिली वोल्ट और ये हमारे पास टेम्परेचर है। इसी तरह ये हमारे पास रेजिस्टेंस का सिंबल बना हुआ है। इसी तरह ये हमारे पास डायोड का सिंबल है। इसी तरह ये हमारे पास मिली एम्पेयर एसी और ये हमारे पास मिली एम्पेयर डीसी है। इसी तरह ये हमारे पास एम्पेयर है। इसी तरह ये हमारे पास माइक्रो एम्पेयर एसी और ये हमारे पास माइक्रो एम्पेयर डीसी है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पास टेम्परेचर, वोल्ट, रजिस्टर और डायोड का सिंबल बना हुआ है। इसी तरह ये हमारे पास कॉमन का पॉइंट है। इसी तरह ये हमारे पास मिली एम्पेयर और माइक्रो एम्पेयर का पॉइंट है और ये हमारे पास एम्पेयर का पॉइंट है। इसी तरह ये हमारे पास दूसरा multimeter है जिसमें ये हमारे पास volt AC, volt DC, milli volt and temperature, resistor, diode, milli ampere AC and DC and ampere, इसी तरह micro ampere AC and DC है। इसी तरह ये हमारे पास टेम्परेचर, वोल्ट, रजिस्टर और डायोड का सिंबल है। इसी तरह ये हमारे पास कॉमन का पॉइंट है। इसी तरह ये हमारे पास मिली एम्पेयर और माइक्रो एम्पेयर और ये हमारे पास एम्पेयर का पॉइंट है। तो व्यूवर्स वन बाय वन हम multimeter को यूज़ करना सीखते हैं। तो जब भी हमने एसी वोल्टेज को मेजर करना होगा, हम multimeter को एसी पर सिलेक्ट करेंगे। इसी तरह एसी के लिए हमारे पास ये वाला पॉइंट है, इसको हम यूज़ करेंगे और ये वाला पॉइंट हमारे पास कॉमन का पॉइंट है। तो जब भी हमने एसी वोल्टेज को मेजर करना होगा, हम multimeter से एसी को सिलेक्ट करेंगे और हमारे पास ये दो केबलें इधर आके कनेक्ट होंगी। तो ये हमारे पास लाइन है और ये हमारे पास न्यूट्रल है। तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइम हमारे पास two double one volt AC show हो रहे हैं। तो जब भी हमने फ्रिक्वेंसी को मेजर करना होगा, ये हमारे पास हर्ट्ज़ का बटन है, हम इसको प्रेस करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइम हमारे पास 59.96 हर्ट्ज़ शो हो रहे हैं। इसी तरह जब हमने डीसी को मेजर करना होगा, हम डीसी को सिलेक्ट करेंगे और ये हमारे पास पावर सप्लाई है, आउटपुट 24 वोल्ट डीसी। इसका ये हमारे पास पॉजिटिव पॉइंट है और ये हमारे पास नेगेटिव पॉइंट है। तो पॉजिटिव हमारे पास पॉजिटिव के ऊपर और नेगेटिव हमारे पास नेगेटिव के ऊपर आगे कनेक्ट होगी। तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइम multimeter 24 volt DC show कर रहा है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है मिली वोल्ट। तो मिली वोल्ट को मेजर करने के लिए हम multimeter से मिली वोल्ट को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम मिली वोल्ट को मेजर करेंगे। तो ये हमारे पास सिमुलेटर है और यहाँ से मैंने इसको सोर्स पे लगाया हुआ है। तो ये अभी हमें 100 मिली वोल्ट दे रहा है। तो हमारे पास पॉजिटिव वायर पॉजिटिव के ऊपर, इसी तरह नेगेटिव वायर नेगेटिव के ऊपर आके कनेक्ट होगी। तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइम हमारे पास multimeter 100 मिली वोल्ट शो कर रहा है।
व्यूअर्स, फील्ड instrumentation के अंदर हमारे पास मिली वोल्ट डिफरेंट जगहों पर यूज़ होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमने फील्ड के अंदर थर्मोकपल के मिली वोल्ट्स को चेक करना है तो हम multimeter को मिली वोल्ट के ऊपर सेलेक्ट करेंगे और multimeter की केबल को थर्मोकपल के साथ कनेक्ट करके मिली वोल्ट को चेक कर सकते हैं। इसी तरह जब हम इस येलो बटन को प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास टेम्परेचर आना शुरू हो जाएगा। तो जब भी हम इस दोनों वायर को आपस में कनेक्ट करेंगे तो हमारे पास टेम्परेचर शो हो रहा होगा। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम हमारे पास 25 डिग्री टेम्परेचर शो हो रहा है। इसी तरह फील्ड के अंदर हम डायरेक्टली टेम्परेचर को सिलेक्ट करके थर्मोकपल की मदद से टेम्परेचर को भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है रेजिस्टेंस। तो जब भी हमने किसी चीज़ की रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करना होगा, हम multimeter को रेजिस्टेंस के ऊपर सेलेक्ट करेंगे। मिसाल के तौर पर अगर ये हमारे पास केबल है और इसकी हमने रेजिस्टेंस को चेक करना है तो हम multimeter की दोनों वायर को इस केबल के साथ कनेक्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम हमारे पास 1.1 ओहम रेजिस्टेंस शो हो रही है। नेक्स्ट हमारे पास कंटिन्यूटी का सिंबल है। तो जब भी हमने किसी वायर की कंटिन्यूटी को चेक करना होगा, हम कंटिन्यूटी पर सिलेक्ट करेंगे। इसी तरह multimeter की दोनों वायर को केबल के साथ कनेक्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम ये हमारे पास केबल हेल्दी है। नेक्स्ट हमारे पास मिली एम्पेयर एसी और मिली एम्पेयर डीसी का ऑप्शन है। तो मिली एम्पेयर को मेजर करने के लिए हम multimeter को मिली एम्पेयर के ऊपर सेलेक्ट करेंगे और इसी तरह ये हमारे पास मिली एम्पेयर और माइक्रो एम्पेयर का ऑप्शन है। तो हम पॉजिटिव वायर को इसके ऊपर कनेक्ट करेंगे। तो इस वक्त हमारे पास मिली एम्पेयर एसी शो हो रहे हैं। तो जब भी हमने मिली एम्पेयर डीसी को मेजर करना होगा, हम इसको प्रेस करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम हमारे पास मिली एम्पेयर डीसी शो हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमने ट्रांसमीटर के मिली एम्पेयर को मेजर करना है तो हम multimeter के ऊपर मिली एम्पेयर को सिलेक्ट करेंगे और इस multimeter के मिली एम्पेयर पॉइंट के ऊपर कनेक्ट करेंगे और multimeter की पॉजिटिव वायर को ट्रांसमीटर के चेक पॉइंट के ऊपर और नेगेटिव वायर को ट्रांसमीटर के कॉमन पॉइंट के ऊपर लगाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम multimeter 4 मिली एम्पेयर शो कर रहा है। इसी तरह जब हमने एम्पेयर को मेजर करना होगा तो हम इस पॉइंट के ऊपर लगाकर एम्पेयर को मेजर करेंगे। तो ये हमारे पास इस टाइम एम्पेयर डीसी शो हो रहे हैं। तो जब हमने एसी को मेजर करना होगा, हम इस बटन को प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास एम्पेयर एसी शो हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमने डीसी एम्पेयर को मेजर करना है तो हम पॉजिटिव वायर को ट्रांसमीटर के चेक पॉइंट के ऊपर और नेगेटिव वायर को कॉमन पॉइंट के ऊपर कनेक्ट करेंगे। तो ये आप इस टाइम देख सकते हैं multimeter 0.004 ampere DC show कर रहा है, यानी कि हमारे पास 4 मिली एम्पेयर हैं। इसी तरह लास्ट में हमारे पास है माइक्रो एम्पेयर। तो माइक्रो एम्पेयर को मेजर करने के लिए हम इस पॉइंट के ऊपर कनेक्ट करेंगे और ये अभी माइक्रो एम्पेयर एसी शो हो रहे हैं। तो डीसी के लिए हम इस बटन को प्रेस करेंगे और ट्रांसमीटर के दोनों पॉइंट्स के ऊपर multimeter की वायर को कनेक्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइम multimeter 3982 micro ampere DC show कर रहा है, यानी कि 4 मिली एम्पेयर। तो व्यूवर्स, इस multimeter को भी हम इसी तरह यूज़ करते हैं। जब हमने वोल्ट एसी को मेजर करना होगा तो हम एसी पे सिलेक्ट करेंगे, इसी तरह डीसी के लिए डीसी पे, इसी तरह मिली वोल्ट और टेम्परेचर के लिए इस पॉइंट के ऊपर, रेजिस्टेंस के लिए इस पॉइंट के ऊपर, कंटिन्यूटी के लिए इस पॉइंट के ऊपर, इसी तरह मिली एम्पेयर एसी और डीसी के लिए इस पॉइंट के ऊपर और माइक्रो एम्पेयर एसी और डीसी के लिए इस पॉइंट के ऊपर multimeter को सिलेक्ट करेंगे और फिर रीडिंग को नोट करेंगे। इसी तरह वोल्ट रजिस्टर और टेम्परेचर के लिए हम इस पॉइंट के ऊपर और कॉमन को यूज़ करेंगे, जबकि एम्पेयर के लिए हम वायर इस जगह के ऊपर कनेक्ट करेंगे और मिली एम्पेयर या माइक्रो एम्पेयर के लिए हम पॉजिटिव वायर को इस जगह के ऊपर कनेक्ट करके मिली एम्पेयर और माइक्रो एम्पेयर की रीडिंग को नोट कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, इस तरह से हम multimeter को यूज़ कर सकते हैं।
व्यूअर्स, ये था आज का लेक्चर। Thanks for watching.